तो क्वेश्चन नंबर छप्पन, एक दिए हुए परिमाण की आदर्श गैस दाब P तथा परम ताप T है, गैस की समतापी आयतन प्रत्यास्था है, तो P हो जाएगा, इसका मान दूसरा सही है। सत्तावन नंबर, जब पारदर्शी पदार्थ की समतल सतह के ऊपर प्रकाश ध्रुवण कोण पर आपतित होता है तब परावर्तित तथा अपवर्तित किरणें होती हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी परस्पर लंबवत सही ऑप्शन है। अट्ठावन नंबर, कोई गैस रुद्धोष्म रीति से तापक्रम T1 से T2 तक प्रसारित होता है, जहां पे T1 बड़ा होगा T2 से, T1 is greater than T2, इस प्रक्रम में कृत कार्य होगा C V T one minus T two. उनसठ नंबर क्वेश्चन, एक तारा जो 5000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य का विकिरण उत्सर्जित कर रहा है, पृथ्वी की ओर 1.5 point five into ten की पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड के वेग से आ रहा है, पृथ्वी पर प्राप्त विकिरण के तरंगदैर्ध्य में परिवर्तन होगा तो पंजी पच्चीस एंगस्ट्रॉम का परिवर्तन होगा, फोर्थ वाला सही है। साठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक हज़ार किलोग्राम द्रव्यमान की एक कार तीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति कर रहा है, इसे रोकने के लिए ब्रेक लगाए जाते हैं। यदि टायर तथा सड़क के बीच घर्षण बल पाँच हज़ार न्यूटन हो तो कार को रोकने में समय लगेगा, तो छः सेकंड का समय लगेगा। इकसठ नंबर, स्थिर आयतन गैस तापमापी कार्य करता है, तो तीसरा पास्कल के नियम पर कार्य करता है। बासठ नंबर क्वेश्चन, एक धातु की ठोस गैस सॉरी एक धातु की ठोस गेंद के अंदर एक गोली कोटर है, यदि गेंद को गर्म किया जाता है तो कोटर का आयतन क्या होगा, तो कोटर का आयतन बढ़ जाएगा, पहला सही है। तिरसठ नंबर, एक सरल आवर्त तरंग गति जिसका आयाम ए आवर्तकाल टी है, इसका जो समीकरण है y is equal to five sine pi bracket में टी प्लस फोर मीटर से व्यक्त किया जाता है, तब ए व टी के मान हैं, तो यहाँ पर ए बराबर पाँच और टी बराबर दो सही होगा। तिरसठ नंबर के क्वेश्चन के बाद अगला क्वेश्चन आते हैं। चौंसठ नंबर का क्वेश्चन है, एक तनी हुई डोरी में उत्पन्न एक प्रगामी तरंग निम्न में से किस समीकरण द्वारा व्यक्त किया जाता है, तो है y is equal to A sine bracket में के आर माइनस ओमेगा टी, अधिकतम कण वेग है तो ए ओमेगा, पहला ऑप्शन सही है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, एल्कोहल पानी की अपेक्षा अधिक वाष्पशील होती है क्योंकि, पहला इसका क्योंकि जो इसका क्वथनांक पानी से कम होता है, एल्कोहल का क्वथनांक जो है पानी से कम होगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, किसी धातु का आयतन प्रत्यास्थता गुणांक दस की घात दस न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर है, और इसका पायसन अनुपात 0.20 है। यदि अणुओं के बीच की औसत अंतराणविक दूरी तीन एंगस्ट्रॉम हो तो अंतर परमाणुवीय बल नियतांक का मान क्या होगा? तो पाँच दशमलव चार न्यूटन प्रति मीटर होगा। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एक गुब्बारे में चार वायुमंडलीय दाब तथा 27 डिग्री सेल्सियस ताप पर 1500 मीटर क्यूब हीलियम है। माइनस तीन डिग्री सेल्सियस ताप पर तथा दो वायुमंडलीय दाब पर हीलियम का आयतन हो जाएगा तो 2700 मीटर क्यूब हो जाएगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन, एक आदर्श द्वि स्लिट प्रयोग में जब एक स्लिट से निर्गत प्रकाश के मार्ग में एक मोटाई तथा एक दशमलव पाँच अपवर्तनांक वाली कांच की प्लेट रख दी जाती है, ब्रैकेट में है प्रकाश की तरंगदैर्ध्य जब लैम्डा होगी तो प्रारंभिक केंद्रीय दीप्त फ्रिंज वाले स्थान पर तीव्रता अपरिवर्तित रहती है। तो प्लेट की न्यूनतम मोटाई पूछा गया है तो टू लैम्डा सही आंसर होगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, मेल्डी का प्रयोग किया जाता है तो दूसरा ऑप्शन सही होगा, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत की आवृत्ति ज्ञात करने के लिए तो मेल्डी का प्रयोग होता है। सत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक स्थिर गाड़ी की छत से लटके एक दोलक का आवर्तकाल कैपिटल टी है। जब गाड़ी एक समान त्वरण से एक गतिमान होती है तो दोलन दोलन की गति पूछा गया तो इसकी दोलन की गति घट जाएगी, दूसरा ऑप्शन सही है। अगला चलते हैं नेक्स्ट। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी के परितः वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते एक कृत्रिम उपग्रह की कुल ऊर्जा, इसमें गतिज प्लस स्थितिज ऊर्जा है, ई नॉट है, इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? तो दो E naught, two E naught. बहत्तर नंबर क्वेश्चन होगा, यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी वर्तमान दूरी की आधी होती तो एक वर्ष में कितने दिनों की संख्या पूछी गई है तो एक सौ उनतीस हो जाती। तिहत्तर नंबर को क्वेश्चन पूछा गया है, हाइड्रोजन के लिए बोहर की स्थायी कक्षा की त्रिज्या स्मॉल are है, बोहर की दूसरी कक्षा की त्रिज्या पूछा गया है तो फोर are हो जाएगी। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, सोलह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एक फोटान हाइड्रोजन परमाणु को निम्नतम ऊर्जा स्तर से आयनित करता है, तो कह रहा परमाणु से बाहर निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा क्या होगी, तो 2.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगी। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, एक गोलाकार कृष्णिका जिसकी त्रिज्या 12 सेंटीमीटर तथा पाँच हज़ार पाँच सौ केल्विन ताप पर साढ़े चार सौ वोल्ट शक्ति विकिरित करती है, यदि त्रिज्या को आधा कर दिया जाए तथा ताप को दुगना कर दिया जाए तो विकिरित शक्ति वाट पूछी गई है, तो वाट में क्या होगी, 1800 वाट हो जाएगी। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन दिया गया है, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are तथा विद्युत वाहक बल कैपिटल ई वाली एक बैटरी से कैपिटल आर बाह्य प्रतिरोध जोड़ दिया जाता है। बाह्य प्रतिरोध में क्षय क्षयित शक्ति अधिकतम होगी तो क्या स्मॉल are जो होगा वो इज इक्वल टू होगा इस कैपिटल आर, कैपिटल आर बराबर स्मॉल are सही होगा पहला। तीसरा सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा प्राप्त करता है उसे कहते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहते हैं, दूसरा सही है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, दो बल्ब जिनकी वोल्टता क्रमशः 25 वाट व 100 वाट है, तथा प्रत्येक की अनु, अनुमत वोल्टता 220 वोल्ट है। 440 वोल्ट की सप्लाई के साथ श्रेणी क्रम में लगे हैं। कौन सा बल्ब फ्यूज होगा? तो कम वाट वाला जो 25 वाट का बल्ब है वो फ्यूज हो जाएगा। अगला है 79 question. 6.2 electron volt का परावैज्ञानिक विकिरण एक एल्युमिनियम की सतह कार्य फलन जिसका दिया है 4.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर गिरता है। सबसे तेज उत्सर्जक इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा जूल में क्या होगी लगभग? तो 3.2 point two into ten की पावर माइनस उन्नीस। अगला देखते हैं। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, यदि आवेशित कण का वेग दुगना तथा चुंबकीय क्षेत्र का मान आधा हो जाए तब त्रिज्या होगी तो त्रिज्या हो जाएगी चार गुनी। एटी वन नंबर क्वेश्चन एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में एक प्रेरकत्व व प्रतिरोध के सिरों के मध्य विभवांतर क्रमशः 16 वोल्ट तथा 20 वोल्ट है, जो कि श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। तो परिपथ के सिरों पर कुल विभवांतर क्या होगा? तो हो जाएगा तीसरा वाला पच्चीस दशमलव छः वोल्ट। 82 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एक इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में छः गुणे दस घाती पंद्रह चक्कर प्रति सेकंड लगाता है। लूप में धारा होगी तो पहला सही होगा zero point nine six micro ampere सही आंसर है। 83 देखते हैं, एक ट्रायोड का प्रबंधन गुणांक दिया गया है 20 है, इसके एनोड प्रतिरोध 10 किलो ओम है। इसके पारस्परिक चालकत्व का मान पूछा गया है तो दो गुणे दस घाते तीन म्यो, क्योंकि चालकत्व का मात्रक म्यो होता है। 84 नंबर क्वेश्चन है, उभयनिष्ठ आधार विन्यास में एक प्रवर्धक जैसा कार्य करता है हुआ ट्रांजिस्टर का धारा लाभ 0.96 है। यदि उत्सर्जक धारा 7.2 माइक्रो एम्पियर हो तो आधार धारा क्या होगी? तो तीसरा ऑप्शन सही होगा 0.29 माइक्रो एम्पियर। 85 नंबर क्वेश्चन, एक रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्धायु 60 मिनट है, तीन घंटे पश्चात कितना पदार्थ क्षय हो जाएगा? तो पहला ऑप्शन 87.5 परसेंट इसका जो है पदार्थ क्षय हो जाएगा। छियासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जब एक उच्च ऊर्जा का न्यूट्रॉन सेवन एन फोर्टीन नाभिक से टकराकर सिक्स सी थर्टीन नाभिक बनाता है तो इसके साथ उत्सर्जित कण पूछा गया है, तो उत्सर्जित कण क्या हो जाएगा? प्रोटॉन उत्सर्जित होगा इसके साथ। सत्तासी नंबर क्वेश्चन दिया गया है, अपवर्तनांक रूट थ्री के प्रिज्म का प्रिज्म कोण है, न्यूनतम विचलन कोण के बराबर है, प्रिज्म कोण का मान पूछा गया है तो 60 डिग्री हो जाएगा। आप प्रिज्म कोण का फॉर्मूला लगा देंगे, ए बराबर निकल जाएगा। 88 नंबर क्वेश्चन है, यदि रुद्रोष्म प्रक्रम के दौरान किसी गैस का दाब उसके परम ताप के घन के अनुक्रमानुपाती हो तो गैस के लिए अनुपात गामा बराबर सी पी अपॉन सी वी का मान पूछा गया है तो थ्री बाई टू सही आंसर हो जाएगा। 89 नंबर का क्वेश्चन, 89 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। दो bulb P1 watt V volt तथा P2 watt V volt को समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तब कुल शक्ति पूछी गई है, P बराबर P1 plus P2 हो जाएगा। 90 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक ट्रांसफार्मर 220 वोल्ट को 11 वोल्ट में बदल देता है। प्राथमिक धारा एक एम्पियर तथा द्वितीयक धारा 18 एम्पियर है। ट्रांसफार्मर की दक्षता क्या होगी? तो तीसरा ऑप्शन सही होगा, नब्बे परसेंट हो जाएगी। नाइन्टी वन क्वेश्चन, चार समान आवेश क्यू एक वर्ग के, के चारों कोनों पर तथा क्यू आवेश केंद्र पर रखा है। यदि निकाय संतुलन अवस्था में हो तो क्यू का मान पूछा गया है। तो क्यू स्मॉल क्यू बराबर capital Q upon four bracket में one plus two root two. Ninety two number question देखते हैं। किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की समय T1 पर सक्रियता R1 तथा T2 पर सक्रियता R2 हो तो औसत आयु क्या होगी? जहां पे T2 is greater than T1 दिया गया है तो T2 minus T one upon log E R one upon R two सही आंसर है। 93 यक्स किरण नलिका में डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य लैम्डा के इलेक्ट्रॉन लक्ष्य पर गिरते हैं। उत्सर्जित एक्स किरण की स्तंभबद्ध सस्तंभ तरंगदैर्ध्य पूछा गया है तो lambda naught is equal to two M C lambda square upon H इसका सही आंसर है। 94 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ट्रायोड वाल्व के प्लेट अभिलाक्षणिक वक्र तथा अन्योन्य अभिलाक्षणिक वक्र के ढाल क्रमशः 0.02 माइक्रो एम्पियर पर वोल्ट तथा 1 माइक्रो एम्पियर पर वोल्ट का प्रवर्धन गुणक पूछा गया है तो 50 सही होगा। पंचानवे नंबर क्वेश्चन, एक कण पर बल जो है two I cap plus three J cap minus K cap के अंतर्गत बिंदु ब्रैकेट में three comma minus four comma five से बिंदु फिर ब्रैकेट में माइनस टू सिक्स और माइनस फोर ब्रैकेट बंद तक चलता है। बल द्वारा किया गया कार्य पूछा गया है तो उनतीस मात्रक ये बल द्वारा किया गया कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 96 नंबर क्वेश्चन, समीकरण y is equal to A sine bracket में के एक्स माइनस ओमेगा टी एक तनी हुई डोरी में प्रगामी तरंग को निरूपित करती है, अधिकतम कणवेग है तो ए ओमेगा पहला सही है। 97 नंबर क्वेश्चन, साबुन के दो बुलबुले जिनकी त्रिज्याएं स्मॉल आर वन व स्मॉल are to हैं, जहाँ पे ब्रैकेट में दिया गया R two is less than R one मिलकर एक हो जाते हैं, उसमें उभयनिष्ठ पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर क्या होगी? तो R is equal to R one R two upon R one minus R two हो जाएगा। 98 नंबर क्वेश्चन, एक कण की स्थितिज ऊर्जा u is equal to दिया है capital one by two K bracket में X square plus Y square है। कण का कण पर किया गया कार्य या बल क्या होगा? तो पहला ऑप्शन माइनस के ब्रैकेट में X I cap plus Y J cap सही आंसर है। 99 क्वेश्चन, एक अर्धतरंग दृष्टकारी का 800 ओम के लोड में 100 वाल्ट 100 वोल्ट की दृश्य धारा सप्लाई के लिए प्रयोग किया जाता है। डायोड का प्लेट प्रतिरोध 200 ओम है। दृष्टिकरण की दक्षता क्या होगी? तो 32.5% सही आंसर है। 100 नंबर क्वेश्चन, द्वितीय क्रम में रेखाओं जिनकी तरंगदैर्ध्य क्रमशः अट्ठावन नब्बे एंगस्ट्रॉम, five thousand eight hundred ninety angstrom तथा five thousand eight hundred ninety six angstrom है, को ठीक विभाजित करने वाली ग्रेटिंग में न्यूनतम रेखाओं की संख्या पूछी गई है तो चार सौ इक्यानवे सही हो जाएगा। 101 नंबर क्वेश्चन, एक समांतर प्लेट में संधारित्र को निश्चित विभवांतर तक आवेशित किया गया है। जब 6 मिलीमीटर मोटी पट्टी को प्लेटों के मध्य रखा जाता है तो प्लेटों के बीच वही विभवांतर बनाए रखने के लिए प्लेटों के बीच की दूरी को चार दशमलव आठ मिलीमीटर बढ़ाई जाती है। तो पट्टी का परावैद्युतांक पूछा गया है तो पाँच हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन सही है। दाब और बल के बीच में कौन सा सदिश है? तो जानते हैं आप बल सदिश मात्रक हो जिसमें दिशा और दोनों होगी। 103 नंबर क्वेश्चन, एक बड़ी आवेशित चालक धात्विक प्लेट का उससे स्मॉल are दूरी पर विद्युत क्षेत्र कैपिटल ई है तो टू are दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछी गई है तो कैपिटल ई पहला ऑप्शन इसमें सही है। 104 नंबर क्वेश्चन, एक गेंद जिसकी कुल गतिज ऊर्जा कैपिटल ई है, क्षैतिज से 45 डिग्री पर फेंकी जाती है, इसकी उड़ान के दौरान उच्चतम बिंदु पर गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो दूसरा option capital E upon two सही हो जाएगा। 105 नंबर क्वेश्चन 0.25 किलोग्राम की एक वस्तु 9.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे गिर रही है तो वस्तु पर वायु के घर्षण के कारण घर्षण बल पूछा गया है तो 0.15 न्यूटन इसका आंसर सही है। 106 नंबर क्वेश्चन, वायु में ध्वनि की चाल ज्ञात करने में अनुनाद नली प्रयोग में लाई जाती है। कह रहा है मूल स्वरक में अनुनाद के लिए एक स्वरित्र द्वारा 0.1 मीटर वायु स्तंभ की लंबाई है। जब यह लंबाई बदलकर 0.35 मीटर की जाती है तब इसमें स्वरित्र में प्रथम अधिस्वरक पर अनुनाद होता है, अनंत संशोधन होगा। तो अंतः संशोधन पूछा गया तो इसका मान दूसरा 0.025 मीटर सही हो जाएगा। 107 नंबर क्वेश्चन, यदि दो गेंदों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात एक हो तो उनके सीमांत वेगों का अनुपात पूछा गया तो चार अनुपात एक सही हो जाएगा। 108 नंबर क्वेश्चन, जब एक आदर्श द्विपरमाणु गैस को नियत दाब पर गर्म किया जाता है तो निकाय को दी गई ऊष्मा ऊर्जा का वह अंश जो गैस की आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि करता है तो इसका चौथा ऑप्शन फाइव बाई सेवन सही हो जाएगा। 109 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक दूरदर्शी के अभिदर्शक का व्यास 0.1 मीटर है तथा प्रकाश की तरंगदैर्ध्य 6000 एंगस्ट्रॉम है, विभेदन की सीमा होगी तो छः गुणे दस कहते हैं माने छः रेडियन, चौथा ऑप्शन सही। तो यहाँ पे 110 नंबर क्वेश्चन, हुक के नियम का पालन करने वाली डोरी का विस्तार स्मॉल एक्स, इसी विस्तारित डोरी में ध्वनि की चाल जो है वी दी है। यदि कह रहा है विस्तार बढ़ाकर 1.5 एक्स कर दिया जाए तो डोरी में ध्वनि का वेग पूछा गया है, डोरी में ध्वनि का वेग 1.22 म्यू सही ऑप्शन हो जाएगा।
111 नंबर क्वेश्चन, एक केश नली में जल एक निश्चित ऊंचाई तक इतना चढ़ता है कि पृष्ठ तनाव के कारण ऊर्ध्व ऊर्ध्वमुखी बल द्वारा ऊर्ध्वमुखी द्रव्य के भार के कारण लगने वाले बल पचहत्तर गुणे दस की घाते चार न्यूटन से संतुलित हो जाता है। यदि जल का पृष्ठ तनाव छः गुणे दस की घाते माइनस दो न्यूटन प्रति मीटर हो तो केशनली की आंतरिक परिधि होनी चाहिए। तो चौथा ऑप्शन बारह दशमलव पाँच गुणे दस की घाते माइनस दो मीटर सही होगा। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन, दो भिन्न पदार्थों की ऊष्मा चालकता गुणांक पाँच अनुपात तीन के अनुपात में है। यदि इन छड़ों का ऊष्मीय प्रतिरोध एक समान मोटाई के लिए बराबर हो तो इन छड़ों की लंबाइयों का अनुपात पूछा गया है, तो पाँच अनुपात तीन सही आंसर होगा। एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन दिया गया है ए एन जी मतलब air to gas three by two, air in water four by three. एक उत्तल लेंस जिसकी फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है, जब पानी में डुबाया जाता है तब पानी में इस लेंस की फोकस दूरी क्या होगा, तो चालीस सेंटीमीटर हो जाएगी। एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन, यदि पृथ्वी तल पर गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी है और स्मॉल एम द्रव्यमान की कोई वस्तु पृथ्वी तल पे पृथ्वी की ऊंचाई, कह रहा पृथ्वी तल से पृथ्वी की त्रिज्या स्मॉल कैपिटल आर ई के बराबर ऊंचाई तक उठाने में स्थिति ऊर्जा में वृद्धि होगी, तो one by two M G capital R E में ये वृद्धि हो जाएगा पहला वाला। एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी का द्रव्यमान चंद्रमा के द्रव्यमान का अस्सी गुना है। पृथ्वी और चंद्रमा के व्यास क्रमशः one point two eight into ten की पावर फोर किलोमीटर तथा three point two into ten की पावर थ्री किलोमीटर है। यदि पृथ्वी पर स्मॉल जी बराबर नौ दशमलव आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तो चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पूछा गया है, तो हो जाएगा पहला option one point nine six into metre per second square सही आंसर। एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक लेंस की फोकस दूरी स्मॉल एफ है, इसकी गोलीय विपथन अनुक्रमानुपाती है, तो वन बाई एफ क्यूब की तीसरा ऑप्शन सही है। एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन है, एक धातु लक्ष्य पर जब 40 किलो वोल्ट की ऊर्जा के इलेक्ट्रॉनों की बराबरी की जाती है तो बमबारी जब की जाती है तो उत्सर्जित होने वाली अति ऊर्जाशाली एक्स किरणों की तरंगदैर्ध्य होगी लगभग, तो चौथा ऑप्शन 0.31 एंगस्ट्रॉम इसका सही आंसर हो जाएगा। 118 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र कैपिटल बी में चुंबकीय यामोत्तर में रखे गए कैपिटल एम चुंबकीय आघूर्ण के चुंबक को 180 अंश घुमाने में किया गया कार्य पूछा गया है, तो दो एम बी हो जाएगा। एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है स्मॉल एस सेंटीमीटर की त्रिज्या वाली एक वलय में कितनी धारा प्रवाहित होनी चाहिए जिससे कि उसके केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र सात गुणे दस की घाते पाँच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर हो जाए, तो five point five C seven ampere. एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन है, zero point zero five second में एक कुंडली में धारा एम ज़ीरो एम्पियर से दो एम्पियर तक परिवर्तित होती है। प्रेरित विद्युत वाहक बल आठ वोल्ट है। कुंडली का स्व प्रेरित को पूछा गया तो ज़ीरो पॉइंट टू हेनरी हो जाएगा। एक सौ इक्कीस नंबर को क्वेश्चन देखते हैं। कैपिटल ई बराबर दो सौ रूट टू साइन एक हज़ार एक वोल्ट विभवांतर का प्रत्यावर्ती विभव किसी प्रत्यावर्ती धारा अमीटर द्वारा एक म्यू एफ़ धारिता के संधारित्र से जोड़ा गया है तो अमीटर का पर्वत जो है अपवर्तनांक पूछा गया तो इसका 20 एम माइक्रो एम्पियर हो जाएगा। सही आंसर। 122 नंबर क्वेश्चन, एक आपतित पुंज का कंपन तल प्रकाशित अक्ष के तीस अंश का कोण बनाता हो तो कह रहा असाधारण व साधारण प्रकाश की तीव्रताओं का अनुपात क्या होगा तो तीन हो जाएगा। 123 नंबर क्वेश्चन, एक खगोलीय दूरदर्शी की श्रांत आंख के लिए आवर्धन क्षमता स्मॉल सॉरी एट है तथा लेंसों के बीच की दूरी 18 सेंटीमीटर है। लेंसों का फोकस दूरियाँ क्या होगा तो 16 सेंटीमीटर व 2 सेंटीमीटर। 124 नंबर क्वेश्चन, एक मोल एक परमाणु का आदर्श गैस के स्थिर ताप पर दाब पर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो गैस की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन पूछा गया है तो नौ सौ छियानवे जूल हो जाएगा। यहाँ गैस नियतांक का वैल्यू भी आपको दिया गया है। और ये लास्ट क्वेश्चन 125 नंबर का है, गैस की ऊष्मा चालकता के तथा श्यानता नीटा के में संबंध क्या होगा तो के अपॉन नीटा equal to C V. ये 125 क्वेश्चन आपको बताया। अगर आपको एक वीडियो पसंद आए तो आर के स्टडी चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। धन्यवाद। धन्यवाद मित्रों।